दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं SIM Card के बारे में कि कैसे हर एक mobile phone को उनकी एक यूनिक आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं tech Nandan. Let's start. दोस्तों, SIM Card जिसकी फुल फॉर्म होती है Subscriber Identity Module. जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक ऐसा मॉड्यूल यानी कि चिप है जो सब्सक्राइबर की आइडेंटिफिकेशन इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रखता हो। यह मोबाइल डिवाइस की पहचान करने के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन स्टोर करता है, जिसमें ये user identity, location, phone number, network authorization data और पर्सनल सिक्योरिटी की जैसी इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है। इसके अलावा एक ट्रेडिशनल SIM card 250 users contact और 50 टेक्स्ट मैसेज तक स्टोर कर सकता है। दोस्तों, SIM Card अलग-अलग डेटा कैपेसिटीज़ में आते हैं। इनकी स्टोरेज 8 के बी से लेकर 256 के बी तक रहती है। वहीं अगर इनके साइज़ की बात करें तो समय-समय के साथ इनमें भी काफ़ी बदलाव हुआ है, जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। दोस्तों, यहाँ SIM Card को और सिक्योर बनाने के लिए दो तरह के न्यूमेरिकल पासवर्ड का इस्तेमाल होता है। पहला PIN यानी कि पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसके जरिए यूज़र SIM Card में लॉक लगा सकता है। इसको तब डालना पड़ता है जब डिवाइस स्टार्ट होता है। ये हर SIM Card पर लगा हुआ नहीं आता, इसको आप फ़ोन की सिक्योरिटी सेटिंग से लगा सकते हैं। इसमें यूज़र के पास सिर्फ तीन अटेम्प्ट ही होते हैं और अगर तीनों गलत हो जाएं तब आता है PUK यानी कि पर्सनल अनब्लॉकिंग की, ताकि कार्ड को अनब्लॉक किया जा सके। इसको आप कस्टमर केयर से ले सकते हैं। इसमें यूज़र के पास दस अटेम्प्ट ही होते हैं, मतलब अगर दस के दस इनकरेक्ट तो आपका कार्ड परमानेंटली लॉक्ड या प्लास्टिक का एक टुकड़ा बन जाएगा। दोस्तों, बस फिलहाल के लिए इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.